साधारणतः हम अनाथ आश्रम या वृद्धाश्रम अपने जन्मदिन के दिन या बच्चों के जन्मदिन के दिन जाते हैं और शायद एक टाइम का भोजन देते होंगे, क्या इससे ज्यादा कुछ करते हैं? पर रेवती जब वे बिजी रहती थीं या आज भी चेन्नई की बानी इलैया में हमेशा जाती हैं, वहां रहने वाले बुजुर्गों का माँ बाप की तरह ख्याल रखते हुए उनकी जरूरतों को सुनकर उन्हें पूरा कर उनके साथ समय बिताने का वर परवरदिगार ने मानो रेवती को दिया है। खूबियां यहाँ खत्म नहीं होती और बहुत हैं। वे एक और जगह व्यस्त रहती हैं। सिनेमा से संबंधित किसी भी जगह कोई भी कार्यक्रम यदि हो तो रेवती मैडम की कुर्सी वहां जरूर होगी। चाहे विजय सेतुपति हो या बॉबी सिम्हा, दोनों ही सक्सेसफुल होंगे यह अनुमान लगाकर उन्हें साथ रखना क्या बड़ी बात नहीं। इसलिए चाहे कार्तिक जो कुछ कहें, विजय हो या फिर बॉबी, सब कुछ करने को तैयार रहते हैं। इस टीम में सब एक दूसरे पर विश्वास करते हैं। इसका एक और उदाहरण है, नडुले कोंजो पकतले कानो फिल्म में जब विजय सेतुपति काम कर रहे थे, उन्होंने वचन दिया कि वे प्रेम कुमार की फिल्म में काम करेंगे। प्रेम कुमार विजय सेतुपति से मिलते हैं, उन्हें कहानी बताते हैं, विजय तुरंत ओके कर डेट्स देते हैं। वैसे ही कार्तिक ने इरेवी की असफलता की भरपाई के लिए एक सफल फिल्म का वादा प्रोड्यूसर को दिया था। अभी वे उसी काम में लगे हुए हैं। धनुष की डेट्स उन्हें मिली हैं, फिल्म भी अच्छी आनी है, नाम भी खराब नहीं होना है, इसलिए अमेरिका में रहकर स्क्रिप्ट भी लिख रहे हैं, साथ ही लोकेशन भी फिक्स कर रहे हैं। साथ ही साथ धनुष के सामने हॉलीवुड से गॉडफादर अल पासिनो को और मॉर्गन फ्रीमैन को उतारने की बात है। अच्छी फिल्म बनाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। दूसरी एक और कहानी चल रही है। तेलुगु सुपरस्टार महेश बाबू से शुरू कर नाग चैतन्य, पवन कल्याण, वेंकटेश, नानी तक सभी टॉप हीरो के साथ काम करने वाली इस शानदार अदाकारा को तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री ने अपने पलकों पर बिठाए रखा है। बिल्कुल विजय शांति के जैसे ही डायरेक्टर SS Rajamouli की तेलुगु फिल्म ईगा नान ई नाम से तमिल में रिलीज हुई। सभी तमिल फैंस ने नान ई फिल्म में samantha को देखकर उनकी अदाओं का लोहा मान लिया। उसी के साथ ही तमिल फिल्म में जीवा, विजय, विक्रम, धनुष, सूर्या जैसे सभी बड़े हीरोओं के साथ काम कर भाग्यशाली हीरोइन के रूप में अपने आप को साबित किया है। विजय की तिरी, सूर्या की इरुवत्ती नाल की सफलता का कारण वे भी रही हैं। अब samantha एक्टिंग बंद करने वाली हैं क्योंकि वे शादी करने वाली हैं। दूल्हा कौन है जानते हैं? तमिल में इदयते तिरुडादे, रच्चगन, लेटेस्ट तोड़ा फिल्म में काम करने वाले नागार्जुना, उनके बेटे नाग चैतन्य से ही samantha शादी करने वाली हैं। दोनों कॉलेज के दिनों से ही दोस्त हैं। बहुत अच्छे samantha, आपका आना हो या आपकी सफलताएं, तमिल हीरोइनों के लिए एक सीख हो जाए। शुभकामनाएं।
If you enjoyed this video, kindly like, share, comment, and for further our interesting videos, subscribe our channel below.